नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. तो हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। मदरसा पॉलिटिक्स अपने चरम पर है। खबरें तो यहाँ तक चलाई जा रही हैं कि मदरसों में जिहादी और आतंकवादी तैयार किए जाते हैं, लेकिन असल में मदरसों में क्या होता है ये खुद केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी देखकर भौचक्की रह गई। मदरसों में उन्होंने क्या देखा कि मन से ही सवाल किया है। पहले आप उनका एक्शन देखिए, फिर इसके बाद रिएक्शन बताते हैं। कैसी तस्वीर सामने आई है आप अपनी फुल स्क्रीन पर देखिए। आप देख सकते हैं कि मंच पर जो स्मृति ईरानी है, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी है, अमेठी दौरे पर हैं, पुरस्कार वितरण कर रही हैं और मंच से ही सिर हिलाकर इशारा करती हैं कि भाई ये क्या हो रहा है। पहले सिर हिलाती हैं, फिर उसके बाद हाथ हिलाकर पूछती हैं कि आखिर यहाँ पर चल क्या रहा है। आप फेस के जो एक्सप्रेशन है उनसे भी अंदाजा लगा सकते हैं कि स्मृति ईरानी कितनी भौचक्की रह चुकी हैं। कर तो पुरस्कार वितरण रही हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि पुरस्कार देने में उनका कोई अब मन नहीं है, उससे उनका कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि उनके लिए सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि मदरसे में आखिर चल क्या रहा है। अब आपको बताते हैं कि ये मुद्दा क्या है। दरअसल स्मृति ईरानी जो केंद्रीय मंत्री हैं, अमेठी से सांसद हैं, वो अमेठी शहीद स्थल पर आयोजित अभिनंदन समारोह में पहुँची थी। यहाँ पर वो पुरस्कार वितरण कर रही थी, लेकिन उसी दौरान उनके सामने मदरसों से जुड़ी एक ऐसी बात आई कि मन से ही उन्होंने सवाल किया है। कैसे सवाल किया है वो तो आपने देख लिया, अब आपको मामला भी बताते हैं। किससे सवाल किया है उसका भी उसका भी बयान सुनाएँगे, लेकिन पहले आप मामला समझिए। इस वीडियो को शेयर करते हुए यूपी कांग्रेस ने क्या लिखा है। यूपी कांग्रेस ने लिखा है कि माननीय केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को ये पता ही नहीं था कि मदरसों में हिंदू भी पढ़ाते हैं। तो ये है मामला। ये जानकर स्मृति ईरानी कैसे भौचक्की रह गई है, कैसे चौंक गई हैं, आप देख सकते हैं कि हिंदू भी पढ़ाते हैं मदरसों में, ये जानना भर स्मृति ईरानी के लिए चौंकाने वाली बात है। आगे क्या लिखा है यूपी कांग्रेस ने? यूपी कांग्रेस की तरफ से लिखा गया है कि आज के अमेठी दौरे ने उन्हें ये बता दिया और ये भी बताया कि इस सरकार में हिंदू मुस्लिम सभी पीड़ित हैं। मंत्री जी नफरत का पर्दा आँखों से हटाकर देखिए, रोटी पर धर्म का स्टिकर नहीं चिपका होता है। तो धर्म का स्टिकर नहीं चिपका होता है। आप देख सकते हैं किस तरीके से कांग्रेस की तरफ से स्मृति ईरानी पर हल्ला बोला गया कि आपको ये तक नहीं पता है कि मदरसों में हिंदू शिक्षक भी पढ़ाते हैं।
कैसे सवाल करती हैं, कैसे भौचक्की रह जाती हैं, आप वीडियो में देख सकते हैं, और किससे सवाल करती हैं उसका भी रिएक्शन सामने आया है। उस व्यक्ति का क्या कहना है जिससे ये सवाल किया गया था कि भैया तुम कर क्या रहे हो, उसने क्या बयान दिया है, उसका बयान ध्यान से सुनिए।
उनको आज ये एहसास हो, उन्होंने कहा कि आप तिलकधारी फिर भी जो है आप मदरसे में पढ़ा रहे हैं। तो हमने कहा कि हाँ दीदी, हम लोगों की नियुक्ति यहीं हुई है, मैं एम ए बी एड और सामाजिक विषय के लिए मेरी नियुक्ति हुई है। तो उनको इस बात का एहसास हुआ कि हमारे 40 परसेंट हिंदू भाई भी इसमें हैं और मुस्लिम भाई में सभी लोग पीड़ित हैं। उनके हमारे 40 परसेंट हिंदू भाई भी इसमें हैं और मुस्लिम भाई में सभी लोग पीड़ित हैं।
तो आप देख सकते हैं शख्स का कहना है कि स्मृति दीदी ये देखकर चौंक गई कि मैं तिलकधारी होने के बावजूद मदरसे में पढ़ाता हूँ। सवाल करती हैं कि तिलकधारी हो और हिंदू और मदरसे में पढ़ाते हो, इस पर क्या क्या कहता है शख्स? शख्स का कहना है कि मेरी नियुक्ति मदरसे में ही पढ़ाने के लिए हुई है। इसके साथ ही शख्स कहता है कि सिर्फ मैं ही नहीं, मदरसों में 40% से ज़्यादा हिंदू पढ़ाते हैं, मुस्लिम भाई भी पढ़ाते हैं और सभी पीड़ित हैं। सबसे अहम बात कहता है कि सब पीड़ित हैं। किससे पीड़ित हैं ये तो आप समझ ही सकते हैं कि जिस तरीके से मदरसा पॉलिटिक्स उत्तर प्रदेश में अपने चरम पर है, उससे कैसे मदरसे पर कैसे मार मदरसे टारगेट किए जा रहे हैं ये तो आप जानते ही हैं। उसके ऊपर जो स्मृति ईरानी है उनका जो रिएक्शन सामने आया है वो तो वायरल हो रहा है, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतना तक अंदाज़ा नहीं है केंद्रीय मंत्री को कि इन मदरसों में हिंदू भी पढ़ाते हैं। जी हाँ, अगर आपको ये भी जानकारी ना हो कि यहाँ पर हिंदू पढ़ते भी हैं तो ये भी समझ लीजिए कि यहाँ पर हिंदू पढ़ाते भी हैं, हिंदू पढ़ते भी हैं, मुस्लिम हिंदू सब मिलकर यहाँ पर पढ़ते हैं। और ये मदरसों का हाल है, उत्तर प्रदेश के मदरसों का हाल है, जिसकी लेकर पॉलिटिक्स अपने चरम पर है। इसके साथ ही मदरसों को लेकर कैसी खबरें चलाई जाती हैं ये आप जानते हैं कि मदरसों में आतंकवादी तैयार होते हैं, जिहादी तैयार होते हैं, कैसे कैसे बयान सामने आते हैं। लेकिन मदरसों की जो तस्वीर है ये भी इससे उलट है। मदरसों से जुड़ी कुछ खबरें भी दिखा देती हूँ। खबर देखिएगा, 17 सितंबर की ही खबर है। इसमें लिखा हुआ है कि मदरसों में पढ़ने वाले 1200 बच्चों ने नीट में लहराया परचम, मदरसों के खिलाफ दुष्प्रचार का करारा जवाब। तो करारा जवाब दिया गया है कि जो 1200 बच्चे हैं उन्होंने नीट की परीक्षा में परचम लहराया है। कहा जाता है कि यहाँ पर सिर्फ कुरान पढ़ाई जाती है, कुरान की आयतें पढ़ाई जाती हैं, कैसे कट्टर मुस्लिम बनो ये सिखाया जाता है। लेकिन जो खबरें सामने आती हैं उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पर सब कुछ पढ़ाया जाता है और हर कोई पढ़ता है। ऐसा नहीं है कि ये दरवाजे सिर्फ मुस्लिमों के लिए खुले हुए हैं। 1200 बच्चों ने नीट की परीक्षा में परचम लहराया है। स्मृति ईरानी जी को ये खबर भी देखनी चाहिए। इसके साथ ही उन्हें न्यूज़ 18 हिंदी की भी खबर दिखा देते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि इस मदरसे में हिंदू और मुस्लिम बच्चे एक साथ पढ़ते हैं संस्कृत और उर्दू। तो सिर्फ उर्दू नहीं पढ़ाई जाती है, सिर्फ कलमा नहीं पढ़ाया जाता है, यहाँ पर साइंस, गणित सब कुछ पढ़ाया जाता है। खबर में देखिएगा, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि मस्ताना बाबा स्थित मदरसा गरीब नवाज में हिंदू मुस्लिम एकता की जीती जागती मिसाल है। इस मदरसे में हिंदू मुस्लिम बच्चे एक साथ हिंदू और उर्दू और संस्कृत पढ़ते हैं। मदरसे के करीब गुजरते हुए हुए आप अक्सर उर्दू कलमों के साथ संस्कृत श्लोक भी सुन सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो मदरसे हैं उत्तर प्रदेश के, इसमें हिंदू, मुस्लिम, संस्कृत, उर्दू सब कुछ चलता है। इसके साथ ही एक और खबर आपको दिखा देती हूँ। आगरा की खबर देखिएगा, यूपी के इस मदरसे में हिंदू छात्र भी पढ़ते हैं और पढ़ाते भी हैं हिंदू टीचर। तो हिंदू पढ़ते भी हैं, पढ़ाते भी हैं, कलमा भी चलता है, श्लोक भी चलता है, गणित भी चलती है, साइंस भी चलती है। इसके साथ सब कुछ वो होता है जो कि स्कूलों में किया जाता है। लेकिन मदरसों को लेकर कैसी इमेज क्रिएट की जा रही है ये आप समझ सकते हैं। जब से मदरसों के जो जांच के आदेश दिए गए हैं उसके बाद से मदरसों को टा-, कैसे टारगेट किया जा रहा है आप खबरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं। जो इंसानियत, जो इंसानियत का भाव मदरसों में चलता है, स्कूलों में चलता है, वो शायद कट्टरपंथियों को समझ में नहीं आएगा, लोगों को बांटने की राजनीति करने वालों को समझ में नहीं आएगा। जो लोग फूट डालो और राजनीति करने के भाव से जीते हैं, जो कपड़ों से लोगों को जज करते हैं कि कौन कैसा होगा, 80 बनाम 20 की राजनीति करते हैं, उनके लिए जो मदरसा की ये असल तस्वीर है ये चौंकाने वाली ही होगी। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है? स्मृति ईरानी मैडम का जो रिएक्शन है उस पर आपका क्या कहना है? अपनी राय जो भी है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।